हेलो बच्चों, आपका हमारी Atma Academy चैनल में स्वागत है। आज का जो हम टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं वो है Differentiation ऑफ implicit फंक्शन। देखिए Differentiation क्या होता है ये हमने पढ़ा दिया है, और अगर आपने इसके पहले की जो एक्सरसाइज हमने पढ़ाई है उसका कॉन्सेप्ट पढ़ लिया है तो Differentiation आपको बिल्कुल बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। मैं ऑलरेडी उसका जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, उसको पढ़ लीजिएगा। देखिए implicit फंक्शन का मतलब क्या होता है, इसकी हिंदी होती है अस्पष्ट फलन, मतलब जो फंक्शन स्पष्ट न हो। अब आप कहेंगे साहब स्पष्ट ही नहीं है तो भी क्वेश्चन क्यों लगाए हम, नॉट क्लियर, ऐसा नहीं है। देखिए अभी तक हो क्या रहा था, y x का फंक्शन होता था, यानी y की वैल्यू x के पदों में लिखी होती थी और उसको आपको x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना होता था। तो चूंकि x का फंक्शन है उसको डिफ्रेंशिएट कर देते थे। मान लिया हमने y is equal to sine x लिखा, तो आपने इसको क्या लिखा, d by d x of sine x, और sin x का Differentiation लिख दिया आपने cos x। अभी क्या होगा, x और y, मतलब y की वैल्यू x के टर्म में लिखी होनी चाहिए। अभी क्या होगा, x और y इतने इंटरमिक्स दिए होंगे कि आप y की वैल्यू x के टर्म में नहीं निकाल सकते। तब हम क्या करेंगे, तो उस प्रकार का जो फंक्शन होगा वो कहलाएगा implicit फंक्शन। मतलब मैं एक एग्जांपल समझाता हूं। जैसे मैंने आपसे कहा कि x square plus y square plus two y plus two x plus seven is equal to zero. अब देखिए y और x में रिलेशन है, मतलब y x पर डिपेंड तो कर रहा है, वो पहले हमने कह दिया कि y is the function of x, लेकिन हम इसमें y की वैल्यू नहीं निकाल सकते। अब आप कहेंगे साहब निकाल देंगे, हम तो धराचार से निकाल देंगे। अरे भाई वैल्यू नहीं निकालनी हमको, हमको y की वैल्यू x के टर्म में निकालनी है, वो हम नहीं निकाल सकते, तो इसी को implicit फंक्शन कहते हैं। तो अब हम करेंगे क्या, इसका सिंपल Differentiation होगा जैसे कि हम Differentiation करते थे, ठीक है। जहां पर y के फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करना होता है वहां थोड़ा सा टेक्निक लगेगी, ठीक है। कैसे, हम हमारे पास ये फंक्शन लिखा है, हम यहां से y नहीं निकालेंगे, हम लिखेंगे differentiating with respect to x। हम इसको x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट, इसको छेड़ेंगे कुछ नहीं, हम हम हर जगह d by d x लिख देंगे, d by d x of x square plus d by d x of y square plus d by d x of two y plus d by d x of two x plus d by d x of seven is equal to zero.
अब आप कहेंगे भाई ये तो पहले भी आपने पढ़ाया था। देखिए हमने इसमें कुछ नहीं किया, उन्होंने कहा differentiate with respect to x, हमने d by D x लिख दिया क्योंकि ये x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करने का ऑपरेटर होता है। अब जरा समझिएगा इसको किसके रेस्पेक्ट में कर रहे हैं, x के रेस्पेक्ट में। तो x के रेस्पेक्ट में है और x का ही फंक्शन है, इसका Differentiation क्या हो जाएगा टू एक्स प्लस, अब यहां पर लफड़ा फंस रहा, जरा समझिएगा ये सिंगल y नहीं है, सिंगल y होता तो हम लिखते d by d x of y और यही बन जाता d y by d x. यहां पर y स्क्वायर है, यानी ये y का फंक्शन है और करना किसके रेस्पेक्ट में है, x के रेस्पेक्ट में। अब प्रॉब्लम है y का फंक्शन y के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट हो सकता है, y का फंक्शन, मैं सिंगल y की बात नहीं कर रहा हूं, y के फंक्शन की बात कर रहा हूं। फंक्शन की मतलब मैं आपसे कहूं साइन y, ये y का फंक्शन हो गया, हम कहें लॉग y, ये y का फंक्शन हुआ। अकेला y भी y का फंक्शन होता है, लेकिन अकेले y को हम dy by D x पढ़ चुके हैं। अब ये y का फंक्शन है, आप कहेंगे साहब y का फंक्शन तो y के रेस्पेक्ट में होना चाहिए, यहां पर dy होना चाहिए, कर दीजिए। हमने कहा d by d y of y square, आपने कहा वाह अजीब आदमी है, अब आप dx को dy कर देंगे, जी हाँ करना पड़ेगा। अब हमने गड़बड़ क्या किया, हमने अपना पर्पस सॉल्व करने के लिए dy से डिनोमिनेटर को में dy को लिखा, डिवाइड किया है, तो हमें इसको बैलेंस करने के लिए क्या करना पड़ेगा, dy से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब इस dx को किक मारी थी हमने, तो इस dx को यहां लिखना पड़ेगा। ये स्टेप बढ़ गया आपका, प्लस यहां पे आइए टू तो बाहर हो गया। अब ये तो सिंगल y है, सिंगल y को हम dy by D x लिख, लिखते थे, प्लस ये टू बाहर हो गया, ये तो ऑलरेडी x का फंक्शन है, इसका Differentiation वन होता है, प्लस सेवन का जीरो होता है, इज इक्वल टू जीरो। अब जरा यहां समझिएगा, two x plus y square का टू वाई और इनटू उसके साथ क्या लिखा है, d y by d x plus two d y by d x plus two is equal to zero. अब यहां पर देखिएगा, इस स्टेप को ध्यान से देखिए, जहां पर y के फंक्शन को डिफ्रेंशिएट किया है x के रेस्पेक्ट में, वहां पर आपको dy by D x लिखना है बस। जहां पर y के फंक्शन को, जैसे मेरे पास साइन y होता और मैं इसको x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करता, तो इस स्टेप को मत दिखाइए, आप साइन y को डिफ्रेंशिएट कर दीजिए cos y में और उसके साथ लिख दीजिए dy by D x. बस ये याद रखिएगा, जहां पर सिंगल y है वहां तो dy by D x हो जाएगा, और वैसे भी जैसे x का Differentiation x के रेस्पेक्ट में वन, Y का Differentiation y के रेस्पेक्ट में वन, तो y का Differentiation वन और into d y by d x, तो सिंगल y का चल जाएगा, आप लिख दो d y by d x. लेकिन अगर कोई y का फंक्शन है, y का फंक्शन है, y स्क्वायर है, साइन y है, ई पावर y है, लॉग y है, तो उसको सिंपली डिफ्रेंशिएट कर दीजिए और उसके साथ d y by d x लिख दीजिए। अब यहां से d y by d x की वैल्यू निकाल लीजिए उठा करके, इसी को इम्प्लिसिट फंक्शन कहते हैं। ये नोट कर लिया होगा आपने। देखिए अब यहां पर इन दो स्टेप में d y by d x है, तो यहां से मैंने क्या किया, two d y by d x common ले लिया, यहां क्या बचेगा y प्लस यहां क्या बचेगा टू। अब इन दो को उधर शिफ्ट कर दिया, माइनस टू कॉमन ले लिया, x प्लस वन, सॉरी यहां पर वन बचेगा, टू कॉमन ले लिया है। तो जब हम d y by d x की वैल्यू निकालेंगे तो आएगा minus two x plus one upon two y plus one, ये कैंसिल हो गया, ये आपका आंसर हो गया। तो इसको इम्प्लिसिट फंक्शन कहते हैं, यानी जब भी y की वैल्यू x के टर्म में हमको लिखने में दिक्कत होगी तो हम क्या करेंगे, उसको सिंपल डिफ्रेंशिएट करेंगे। जहां सिंगल y होगा, अकेला y, वहां लिखेंगे d y by d x. लेकिन कहीं पर y स्क्वायर हो गया तो इसको सिंपली डिफ्रेंशिएट करो जैसे x वाले फार्मूले होते हैं, और उसके साथ आपको d y by d x लिख देना है, बस इतना याद करना है, आपको इस स्टेप को दिखाने की जरूरत नहीं है। तो इसको कहते हैं implicit differentiation. इसके पहले एक्सरसाइज के जो फार्मूले हैं वो फर्स्ट एक्सरसाइज में पढ़ाए गए हैं, इसके पहले वाले वीडियो में वो लिंक लिखा हुआ है, लिंक दिया है हमने, उसको कृपया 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 देख जरूर लीजिएगा, अदरवाइज समझ में नहीं आएगा। अब हम बात करने जा रहे हैं NCERT exercise 5.3 के क्वेश्चंस की। देखिए ध्यान से, बहुत इजी एक्सरसाइज है क्योंकि केवल इम्प्लिसिट का कंसेप्ट है और सब कोई खास चीज नहीं है, कैलकुलेशन कहीं गलत ना हो, ये नोट कर लिया होगा आपने, इसलिए इसको हम रब कर देते हैं। देखिए ध्यान से, अब आते हैं 5.3 का पहला क्वेश्चन। इसमें लिखा है two x plus three y is equal to two x plus three y is equal to sine x, sine x ये लिखा हुआ है, और उन्होंने कहा differentiate with respect to x. आपको कुछ नहीं छेड़, आप देखो यहां से y की वैल्यू निकाल सकते हैं आप, लेकिन मत निकालिए, क्या जरूरत है। आप सिंपली लिखिए differentiating with respect to x, बस क्या हो जाएगा ये d by d x of two x plus d by d x of three y is equal to d by d x of sine x. अभी फार्मूला क्या होगा, आंसर क्या होगा, इसमें दिमाग नहीं लगाइएगा। आपने डी बाई डी एक्स लिख दिया, ठीक है, क्वेश्चन लगाना शुरू कर दीजिए बस। अब जरा समझिएगा टू क्या चीज है। अब आप कहेंगे कांस्टेंट है, जी नहीं, देखो अगर अकेला टू होता है तो कांस्टेंट होता है, अगर टू किसी एक्स के साथ मल्टीप्लाई में होगा तो कोफिशिएंट होता है, गुणांक होता है। ऐसे तो नियतांक है, अदरवाइज एक गुणांक है। तो टू तो बाहर लिखा रहेगा, x का Differentiation वन होता है, पढ़ चुके हैं आप, प्लस ये थ्री बाहर होगा। अब देखो यहाँ सिंगल y है, केवल y है, तो इसको आप d y by d x ही लिखिए। अब आप कहेंगे ये तो ना इंसाफी भाई, कोई बात नहीं, y का Differentiation वन और उसके साथ क्या लिखना है, d y by d x, तो इसलिए हम नहीं लिख रहे हैं। और साइन एक्स का कॉस एक्स। अब आपको डी वाई एक्स निकालना है तो क्या होगा, three d y by d x is equal to cos x minus two. तो जब d y by d x की वैल्यू निकालोगे तो क्या आएगा, cos x minus two upon three. इस प्रकार से ये Differentiation आएगा, implicit differentiation. ये हेडिंग तो बड़ी भयंकर टाइप की लग रही है, किसी विदेश से आई है, इम्प्लिसिट आए दादा, ऐसा कुछ नहीं है, अस्पष्ट है, y को x के टर्म में नहीं लिख पा रहे हैं तो हम जहां y मिलेगा वहां चल दिए, देखा जाएगा जहां जहां y मिलेगा वहां सलाम करते जाएंगे, ठीक है। अब इसका सेकेंड क्वेश्चन अपने आप करेंगे, ये देख लीजिए पहले सेकेंड क्वेश्चन देखिएगा। सेकेंड क्वेश्चन है two x plus three y, two x plus three y is equal to sine y. थोड़ा चेंज किया उन्होंने, वो y का फंक्शन है। अब जब देखिए, अगर आपसे से कहते हैं differentiate with respect to y, अगर y के रेस्पेक्ट में ही Differentiation पूछ लें साइन y का, तब तो कॉस y के रेस्पेक्ट में, तब तो कॉस y ऐसे ही आ जाएगा। अब वो कह रहे हैं x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करो, तो पहले तो आप लिख दो differentiating with respect to x, two है कोफिशिएंट वो बाहर लिखा रहेगा, d बाई डी एक्स करेंगे x का। अब आप कहेंगे साहब x का तो वन होता है, डायरेक्ट मत करिए, स्टेप कोई भी ओमिट नहीं करेंगे, हर स्टेप को शो करना पड़ेगा। प्लस थ्री बाहर कर दीजिए, d by d x of y कर दीजिए, और यहाँ पर d by d x of sine y लिख दीजिए। अब समझिएगा, टू एक्स का Differentiation one plus three, y का Differentiation वन वाई के रेस्पेक्ट में, और उसके साथ क्या लिखेंगे, d y by d x. इसीलिए हमने कहा अगर सिंगल वाई है तो आप सिंपली केवल d y by d x लिखा रहने दो, इज इक्वल टू। यहां पर देखिए ये किसका फंक्शन है, y का, किसके रेस्पेक्ट में हो रहा होना है, x के रेस्पेक्ट में, किसके रेस्पेक्ट में होना चाहिए, y के रेस्पेक्ट में। y यहां है नहीं है, क्या करें, लिख दीजिए। तो साइन y का Differentiation क्या हो जाएगा, कॉस y, और उसके साथ लिख देंगे d y by d x. ठीक है, बस ये स्टेप याद रखना है, ध्यान से समझना है, याद नहीं रखना है। अब इसको उधर शिफ्ट कर दो तो ये हो जाएगा टू इज इक्वल टू, उधर है आपका cos y d y by d x minus three d y by d x, यहां से d y by d x common ले लीजिएगा तो आएगा कॉस वाई माइनस थ्री, इधर टू है, इसको अपान में ले आओ तो d y by d x की वैल्यू क्या होगी, two upon cos y minus three. इस प्रकार से आप डी वाई डी एक्स निकालेंगे। ये सेकेंड क्वेश्चन है। अब देखिए थर्ड क्वेश्चन, बस रेंडमली हम बताते जा रहे हैं, आप सवाल सॉल्व करते रहिए।
थर्ड क्वेश्चन देखिए, थर्ड कह रहे हैं a x plus b y square is equal to cos y, a x plus b y square is equal to cos y. पहले तो differentiating with respect to x, d by d x of a x plus d by d x of b y square is equal to d by d x of cos y. अब जरा समझिएगा, ए बाहर हो गया, एक्स का Differentiation 1 होता है, प्लस बी बाहर हो गया, वाई स्क्वायर का, भाई अगर आप एक्स के रिस्पेक्ट में एक्स पावर एन का करेंगे तो आएगा n x to power n minus one, और अगर यहां पर एक्स स्क्वायर होता तो होता two x to power two minus one, तो टू एक्स, तो वाई स्क्वायर का क्या होगा टू वाई। बस एक स्टेप याद रखिए कि इसके साथ क्या लिखना है, d y by d x. इधर देखिए कॉस वाई का, चूंकि एक्स का फंक्शन नहीं है, ये वाई का फंक्शन है, कॉस वाई का माइनस साइन वाई और उसके साथ d y by d x. चूंकि डी एक्स निकालना है तो ऐसा करते हैं, इसको इधर ले आते हैं, इसको उधर ले जाते हैं, तो ये क्या हो जाएगा two y, two b y, two b y d y by d x plus sine y d y by d x is equal to minus का ए। तो यहां से d y by d x common ले लीजिएगा तो आएगा two b y plus sine y is equal to minus a. तो जब हम यहां से d y by d x निकालेंगे तो आएगा minus a upon two b y plus sine y. हमें लगता है ये स्टेप्स क्लियर हो रहे होंगे आपको कि implicit पहचानेंगे कैसे, क्योंकि बोर्ड में या एग्जाम में जब क्वेश्चन पूछा जाएगा तो वहां implicit हेडिंग थोड़ी पड़ी होगी। तो this is the question number third. Fourth question देखिए क्या है। फोर्थ क्वेश्चन है x y plus y square, x y plus y square is equal to tan x plus y, tan x plus y. पहले इसको मत देखिए क्या होगा क्या नहीं होगा, आप डी बाई डी एक्स लिखिए फिर देखा जाएगा। Differentiating with respect to x, तो यहां क्या होगा d by d x of x y plus d by d x of y square is equal to d by d x of tan x plus d by d x of y. अब जरा यहां सावधान, ये दो फंक्शन मल्टीप्लाई में है, तो आपको मल्टीप्लाई रूल बताया गया है कि अगर दो फंक्शन हो, इस प्रकार से बताया गया है कि अगर फर्स्ट इंटू सेकेंड दो फंक्शन हो तो first function into differentiation of second function plus second function d by d x of first function, ये हमको मालूम है। तो आप फर्स्ट फंक्शन एक्स हो गया into d by d x of y plus second function y हो गया d by d x of x, ये तो लग गया प्रोडक्ट रूल। प्लस अब ये वाई स्क्वायर है, वाई स्क्वायर क्या क्या होता है, टू वाई, किसके रेस्पेक्ट में आप कर रहे हैं, एक्स के रेस्पेक्ट में, फंक्शन किसका है, वाई का, तो वाई स्क्वायर का क्या हो जाएगा, टू वाई, और उसके साथ क्या लिखना है, d y by d x, tan x का सेक स्क्वायर एक्स, और वाई तो अकेला है तो केवल d y by d x. अब यहां d y by d x है, यहां d y by d x है, यहां पर इसको एक तरफ कर दो सबको, तो ये आ जाएगा x d y by d x, ये हो गया, plus two y d y by d x, ये हो गया, minus d y by d x इधर ले आए, उधर क्या लिखा है सेक स्क्वायर एक्स, और ये जाएगा, ये एक्स का वन होता है तो ये वाई जाएगा उधर माइनस में। तो जब यहां से d y d x common ले लोगे तो क्या बचेगा, x plus two y minus one is equal to sec square x minus y. तो d y by d x की जो वैल्यू होगी वो होगी sec square x minus y upon x plus two y minus one. ये आपका आंसर होगा। थोड़ा प्लस माइनस की देख लेना कहीं मिस्टेक ना हो जाए, कभी-कभी हो जाता है। अब चूंकि ऑफलाइन होता है तो हमको मालूम होता है कहाँ गलती हो रही है, जो रिकॉर्ड हो गया इसके बाद ये समझ में नहीं आता, जरा हो जाता है। तो this is the question number fourth. अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बहुत इजी है, थोड़ा सा ध्यान देने वाली है कैलकुलस। और आप जानते हैं कि पूरी मैथमेटिक्स में 40% के आसपास केवल कैलकुलस है, Differentiation इंटीग्रेशन। अगर ये कंसेप्ट पकड़ में आ गया तो दैट इज वेरी इजी, और पकड़ में नहीं आया तो भी उठा उठा पटकता है ये। फिफ्थ अपने आप का लीजिएगा। सिक्स क्वेश्चन देखिएगा। सिक्स क्वेश्चन है x cube plus x square y, x cube plus x square y plus x y square plus y cube is equal to eighty one. तो पहले तो आपने उन्होंने कहा differentiate with respect to x, तो पहले तो आप लिख दीजिए differentiating with respect to x, तो ये हो जाएगा d by d x of x cube plus d by d x of x square y plus d by d x of x y square plus d by d x of y cube is equal to d by d x of eighty one. अब जरा समझिएगा, ये x का फंक्शन है, x के रेस्पेक्ट में हो रहा है तो इसका तो हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर। यहां पर मल्टीप्लाई में दो फंक्शन हो गए तो यहां तो प्रोडक्ट रूल लगेगा। क्या होता है, एक को फर्स्ट मान लो, एक को सेकेंड मान लो। First function into d by d x of second function plus second function into d by d x of first function plus, यहां पर भी दो फंक्शन है तो first function into d by d x of second function plus second function into d by d x of first function plus, यहां पर y क्यूब है, चूंकि ये y का फंक्शन है, क्या हमने बताया कि y क्यूब का क्या हो जाएगा थ्री वाई स्क्वायर और उसके साथ d y by d x, eighty one constant है तो उसका जीरो होगा। अब जरा देखिए, ये हो गया three x square plus x square. अब चूंकि ये सिंगल y है इसलिए इसको simply d y by d x लिखा रहने दो। अब बार बार आपको लगे नहीं भाई y का फंक्शन है इसको डिफ्रेंशिएट करो तो कर लो। Y का y के रिस्पेक्ट में वन होगा और उसके साथ लिखना है d y by d x plus y x square का टू एक्स प्लस एक्स, ये y का फंक्शन है तो y स्क्वायर का टू वाई उसके साथ d y by d x plus y square x का वन प्लस ये three y square d y by d x is equal to zero. चूंकि आपको डी वाई डी एक्स निकालना है तो जितने टर्म में डी वाई बाई डी एक्स है, इसमें डी वाई डी एक्स है, इसके पास है और इसके पास है, इसमें आप डी वाई डी एक्स कॉमन ले लीजिए और जो बचा इसमें वो ब्रैकेट में कर दीजिए। क्या बचा, यहाँ से एक्स स्क्वायर बचा, यहाँ से टू, टू एक्स वाई, यहाँ से थ्री वाई स्क्वायर, और सबको उधर शिफ्ट कर दीजिए। माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर जाएगा, माइनस का टू एक्स वाई जाएगा, माइनस का वाई स्क्वायर जाएगा। तो जब यहां से d y by d x निकालेंगे तो यहां माइनस कॉमन ले लो, क्योंकि हर स्टेप में माइनस आ रहा है, तो आ जाएगा three x square plus two x y plus y square upon x square plus two x y plus three y square. Okay, एक मिनट जरा। तो this is the question number six. अब जरा सेवेंथ देखिए क्या बता रहा है। थोड़ा सा पहली एक्सरसाइज का कॉन्सेप्ट जरूरी है, नहीं तो दिक्कत ये करेगा क्वेश्चन। सेवेंथ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। अब आप कहेंगे साहब इसके पहले आप बताते थे इसको y मानिए, हमें मानने की जरूरत नहीं है, उन्होंने y को इसके अंदर मिक्स कर दिया है, अब वो मिक्सर से निकल नहीं पा रहा है, उसी में ग्राइंड हो गया, तो हम उसको खाते रहेंगे, जहां जहां y आएगा वहां वहां उसको निकालते रहेंगे। ये है सेवेंथ है sine square x, sine square x plus cos cos x y is equal to k, cos x y ये एंगल इसका है इज इक्वल टू के। तो पहले तो वही differentiating with respect to x, पहले तो लिख दीजिए, इसके बाद सोचिए क्या करना है। Sine square x plus d by d x of cos x y is equal to d by d x of k. जरा समझिएगा, ये साइन स्क्वायर एक्स का मतलब है साइन एक्स का होल स्क्वायर, और हमने कहा था, यानी ये लिखा हुआ है, अगले स्टेप में लिखेंगे कि ये साइन एक्स का होल स्क्वायर लिखा हुआ है, अगले स्टेप में करेंगे। हमने कहा था जब भी होल पावर हो तो मन में आप मानो ये एक्स लिखा हुआ है। अब एक्स पावर टू का क्या हो जाएगा, टू इंटू साइन एक्स, लेकिन ये तो एक्स था नहीं, ये तो साइन एक्स था, और आपने इसको एक्स एज्यूम कर लिया तो गुस्सा जाएगा ये। तो इसको खुश करने के लिए कहते हो भाई साहब चिंता मत करो, आपको भी मैं डिफ्रेंशिएट किए दे रहा हूं, हो गया। अब यहां पे आइए, ये एंगल है, ये एक्स होना चाहिए, आप इसको मन में मान लो एक्स, कॉस एक्स का क्या होगा, माइनस साइन एक्स। अब आप कहेंगे साहब यहां तो वाई का फंक्शन है, हम उसकी बात ही नहीं कर रहे हैं, हम तो पूरे को मन में एक्स मान रहे हैं, तो इसका हो जाएगा माइनस साइन एक्स वाई। अब इसको चूंकि हमने एक्स माना था तो इसको फिर डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा और कांस्टेंट का जीरो हो जाएगा। अब यहां पे आइए, टू साइन एक्स और साइन एक्स का differentiation कॉस एक्स माइनस ये साइन वाई, अब या साइन एक्स वाई सॉरी। अब यहां पर देखिए दो फंक्शन है, फर्स्ट फंक्शन और सेकंड फंक्शन। तो फर्स्ट फंक्शन इंटू वाई का differentiation d y by d x plus second function into x का differentiation d by d x of x is equal to zero. अब ब्रैकेट खोल दीजिए उठा करके, तो आएगा two sine x into cos x minus, so खोलें क्या आएगा, एक्स, ये वाला x, sine x y into d y by d x minus y sine x y is equal to zero. चूंकि डी वाई एक्स निकालना है और एक ही स्टेप में डी वाई एक्स है, वही माइनस है, इसको उधर शिफ्ट कर दीजिए, तो क्या आएगा, two sine x into cos x minus y sine x y is equal to x sine x y into d y by d x. जब आप डी वाई एक्स निकालेंगे तो ये अपान में आ जाएगा, तो d y by d x की वैल्यू क्या निकलेगी, two sine x into cos x minus y sine x y whole upon x sine x y. जरा राइटिंग थोड़ा गड़बड़ है, इसको समझ लीजिएगा। तो ये आपका सेवेंथ क्वेश्चन है। अब जरा एट्थ क्वेश्चन देखिएगा। अब जैसे जैसे क्वेश्चन बढ़ेंगे थोड़ा उनकी सेहत ठीक ठाक हो जाएगी, मैच्योर होते जाएंगे, और जब सेहत ठीक होगी तो उनसे लड़ाई करने में थोड़ी सी आपको कठिनाई होगी, तो अभी से डंडा उंडा निकाल कर रख लीजिएगा इनको लड़ाई करने के लिए, क्योंकि नाइन्थ क्वेश्चन से इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन यूज किया जाएगा, जो कि आप पढ़ भी चुके होंगे, शायद नहीं पढ़े होंगे तो फिर उसको थोड़ा सा देखना पड़ेगा आपको। देखिए ध्यान से, ये एट्थ क्वेश्चन की हम बात करने जा रहे हैं। देखिए एट्थ क्वेश्चन, एट्थ देख लो। अच्छा, sine square x plus cos square y, sine square x plus cos square y is equal to one. अब आप कहेंगे तो साहब वन होता है, अरे भाई एंगल सेम होता है तब वन होता है। Sine square theta plus cos square theta one होता है। तो आप लिखेंगे differentiating with respect to x, पहले तो लिख दीजिए, बाद में बात की जाएगी। D by d x of sine square x plus d by d x of cos square y is equal to d by d x of one. देखिए अगले स्टेप पे आप लिखेंगे, इसके बाद स्क्वायर का मतलब क्या होता है, ये होल स्क्वायर लिखा हुआ है, ये होल स्क्वायर लिखा हुआ है, और जब भी होल पावर थी हमने बताया है कि इसको आप मन में क्या मानेंगे, एक्स लिखा हुआ है, तो एक्स स्क्वायर का टू एक्स मतलब साइन एक्स, और साइन एक्स को फिर डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, प्लस ये होल पावर है तो आएगा टू कॉस वाई, और कॉस वाई को फिर डिफ्रेंशिएट कर दीजिए। अब आप कहेंगे साहब यार डी वाई लिखिए, अभी तो डी एक्स ही चलेगा, जब ये वाई का फंक्शन डिफ्रेंशिएट होगा, अभी ये वाई का फंक्शन नहीं था, अभी तो हमने पूरे को एक्स माना था, और वन का जीरो। यहां देखिए two sine x, sine x का cos x plus two cos y, अब ये वाई का फंक्शन है, कॉस वाई का माइनस साइन वाई और उसके साथ क्या लिखेंगे, d y by d x is equal to zero, इसका जीरो हो गया है। अब आपको डी डी एक्स निकालना है, इसके पास है डी डी एक्स, ये माइनस में है, इसको उधर शिफ्ट कर दो, तो ये हो जाएगा two sine x into cos x is equal to, उधर प्लस हो जाएगा two sine y into cos y into d y by d x. D x निकाल लीजिएगा उठा करके, तो जब आप d y by d x निकालोगे तो देखिए पहले लिखाई फिर हम बताते हैं, two sine x cos x upon two sine y cos y. देखिए एक तो टू को कैंसिल आप कर सकते हैं, और दूसरा आपने two sine theta cos theta sine two theta पढ़ा है, तो इसका एक और फॉर्मेट हो सकता है sine two x upon sine two y, ये भी आंसर हो सकता है। ये एट्थ क्वेश्चन है। अब नाइन्थ से इनवर्स कॉन्सेप्ट है, इसके लिए ट्रिग्नोमेट्री के जो फार्मूले आपने एलेवेंथ क्लास में पढ़े हैं वो क्लियर होने चाहिए, जरा समझिएगा। अब चूंकि इनवर्स बहुत डिटेल में नहीं जाएंगे, अदरवाइज Differentiation नहीं हो पाएगा, हम हल्का फुल्का बताएंगे। अगर साइन इनवर्स साइन थीटा लिखा होगा तो इसको डायरेक्ट थीटा लिख सकते हैं। टेन इनवर्स टेन थीटा लिखा होगा तो थीटा लिख सकते हैं। कब? जबकि यहाँ थीटा की वैल्यू माइनस नाइन्टी से प्लस नाइन्टी के बीच हो, पहली कंडीशन है, ठीक है। टेन इनवर्स अगर यहाँ टेन थीटा लिखा होगा तो इसको थीटा लिख सकते हैं। कब? जब थीटा की वैल्यू माइनस नाइन्टी से प्लस नाइन्टी हो, लेकिन नाइन्टी नहीं लेना है आपको, इसके बीच में होना चाहिए। और कॉस इनवर्स कॉस थीटा लिखा हो तो थीटा लिख सकते हैं, जबकि ये जीरो से पाई के बीच में हो, ये हम लिख सकते हैं, ठीक है। अब ये बहुत डिटेल में नहीं जा रहे, थोड़ा बहुत समझ में होता ना भी आए। अब उसके लिए साइन इनवर्स अगर कोई खतरनाक चीज लिखी हुई है तो उसको साइन में कन्वर्ट करने की कोशिश करनी पड़ेगी। इसके लिए कुछ फार्मूले हैं इलेवेंथ के जो आपको यूज करने पड़ेंगे। हम वो फार्मूले प्रूफ नहीं करने जा रहे हैं, बताने नहीं जा रहे हैं, वो डायरेक्ट यूज करेंगे, ठीक है। समझाने की कोशिश करेंगे कि समझ में आ जाएगा आपको, लेकिन थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। देखिए इसका नाइन्थ क्वेश्चन देखिए क्या है, जरा सावधान। अब इसका इन्होंने नाम दिया है y, y is equal to tan inverse two x upon one minus x square. देखो टेन इनवर्स सम खतरनाक थिंग इज देयर. हमने पढ़ा है कि जैसे d by d x of tan inverse x हो, इसका one upon one plus x square हो, इसकी जगह कुछ और आ जाए तो उसको मन में एक्स मान लीजिए। जैसे मैंने आपसे कहा कि by d by d x of tan inverse x square निकालो, आपने कहा भाई यहाँ तो एक्स होना चाहिए, तो हमने कहा ठीक है इसको एक्स मान लो, मान लिया आपने एक्स। तो जब इसको डिफ्रेंशिएट किया one upon one plus x square, मतलब इस जिसको एक्स माना उसका स्क्वायर, और इसको दोबारा डिफ्रेंशिएट कर दो तो ये one upon one plus x power four into two x आ गया। अब आप कहेंगे यही काम यहां कर दीजिए, इस पूरे को मन में एक्स मान लीजिए। अब इसको मन में एक्स मान करके जब इसका मैं स्क्वायर करूंगा तो इसकी सेहत देख लीजिए, हाथी जैसी है। हाथी का स्क्वायर करोगे तो व्हेल मछली बन जाएगी जाकर के, फिर इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो डिवीजन रूल लग जाएगा, तो थोड़ा खतरनाक होने के चांसेस ज्यादा हैं। तो हम यहां पर एक्स को कुछ ऐसा मानेंगे कि अंदर टेन हो जाए, ये सोचना है आपको। टेन इनवर्स है तो टेन हो जाए, सेक इनवर्स है तो सेक हो जाए। तो आपने पढ़ा है two tan theta upon one minus tan square theta tan two theta होता है। तो आप यहां पर क्या करेंगे, एक्स को एज्यूम कर लेंगे टेन थीटा अपना पर्पस सॉल्व करने के लिए। तो यहां जब लिखेंगे तो क्या आएगा, y is equal to tan inverse two tan theta upon one minus tan square theta. ये आपने एलेवेंथ क्लास में पढ़ा है। तो टेन इनवर्स ये टेन टू थीटा है, और यहाँ से थीटा गायब, टेन इनवर्स हट गया। हमने क्या कहा, अगर टेन इनवर्स टेन एक्स है तो केवल एक्स हो जाएगा। अब ये गायब हो गया, टू थीटा आ गया। हमारा पर्पस था इसको, इसकी जो भयंकरता है उसे सॉल्व करना, वो खत्म हो गई। अब थीटा को गायब कर दो, यहाँ से थीटा निकलेगा क्या, थीटा निकलेगा टेन इनवर्स एक्स, तो यहाँ लिख देंगे हम टू टेन इनवर्स एक्स। अब इसको डिफ्रेंशिएट कर दो, d y by d x is equal to two बाहर कर दो, d by d x of tan inverse x, तो इसका हो जाएगा one upon one plus x square, ये आंसर हो जाएगा। अब अगर इसको आप मन में एक्स मानते हो फिर सब मन ही मानते रह जाते, तो ये आपको सोचना पड़ेगा। इसकी और भी एक्सरसाइज आएंगी, बिल्कुल प्योर इस पर बेस्ड होंगी, उसको ध्यान से करिएगा क्योंकि आगे दिक्कत आने वाली है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर है tenth, y is equal to tan inverse three x minus x cube, three x minus x cube upon one minus three x square, और x की वैल्यू दी है x is greater than minus one by root three and less than one by root three, ये दिया हुआ है। इसे आपको फिलहाल यहाँ ज़्यादा मतलब नहीं है, थोड़ा बहुत मतलब होगा, फिलहाल नहीं मतलब है। ज़रा इसको देखिए, ये कंडीशन किनारे लिख लीजिएगा, इसको बीच में डिस्टर्ब न करिए, चलिए लिखा रहने दीजिए। देखो आपको मालूम है कि three tan theta minus tan cube theta upon one minus three tan square theta is the formula of tan three theta. तो आप x को क्या मानेंगे, let x is equal to tan theta, क्योंकि हमको इसके अंदर टेन लाना है, टेन इनवर्स को लत्ती मारेगा टेन तभी वो हटेगा ना। तो y is equal to क्या हो जाएगा, tan inverse three tan theta minus tan cube theta upon one minus three tan square theta. तो ये हो जाएगा आपका, अ, टेन इनवर्स, ये टेन थ्री थीटा होगा और इसको केवल क्या ले सकते हैं, थ्री थीटा। अब थीटा को गायब करो, यहां से थीटा क्या निकलेगा, थीटा निकलेगा टेन इनवर्स एक्स, तो ये हो जाएगा three into tan inverse x. अब इसको डिफ्रेंशिएट कर दो, तो d y by d x is equal to three into d by d x of tan inverse x, तो three into one upon one plus x square. तो ये आपका आंसर होगा। तो ये आपका टेंथ क्वेश्चन है, ठीक है। इसके बाद देखिए एलेवेंथ, ऐसे ही है बहुत सारे। एलेवेंथ क्वेश्चन देखिएगा। अब जरा इस टेंथ को थोड़ा सा और एक्सप्लेन हम करना चाहते हैं। देखिए ये जहां पर माना है ना, यहां पर थोड़ा सा आप एक्सप्लेन कर लीजिए, ज्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि सीबीएसई में थोड़ा टेक्निकल चीज आती है। देखिए x को आपने क्या माना है, टेन थीटा, तो आप कहेंगे tan theta is greater than minus one by root three and less than one by root three.
ठीक है, देखिए माइनस ये one by root three tan में किसकी वैल्यू होती है, टेन थर्टी डिग्री की, तो टेन थर्टी यानी pi by six less than tan theta less than tan pi by six. अब इस माइनस को हटाइए तो टेन माइनस थीटा होता है माइनस टेन थीटा, तो हो जाएगा tan minus pi by six is less than tan theta is less than tan pi by six. इसका मतलब क्या हुआ, थीटा जो है ग्रेटर है माइनस पाई बाई सिक्स से और लेस है पाई बाई सिक्स से, माइनस थर्टी से प्लस थर्टी के बीच में। अभी हम बता चुके हैं कि टेन इनवर्स टेन थीटा को थीटा हमेशा नहीं लिख सकते हैं, ये तब लिखेंगे जब थीटा की वैल्यू बिलोंग करेगी माइनस पाई बाई टू से pi by two open interval, यानी माइनस नाइन्टी से प्लस नाइन्टी के बीच, और ये माइनस नाइन्टी से प्लस नाइन्टी के बीच वैल्यू होती है, इसलिए ये अप्लाई करेंगे। तो ये कंसेप्ट वहां पर लिखना पड़ेगा आपको, यहां पर आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है कि ये थीटा इसके अंदर नहीं आता है, तो हमें उसके अंदर जब करना पड़ेगा इसकी वैल्यू तभी ये वैल्यू आएगी, ठीक है। एक मिनट, एक मिनट, एक सेकंड, एक सेकंड, यहां तो थ्री थीटा है तो इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये करोगे तो minus three pi by six less than three theta less than three pi by six, तो theta three theta is less less than minus pi by two less than pi by two. देखिए आ रहा है, वो, वो, अब माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू बीच में आ गई वैल्यू, ये आ गया कंसेप्ट, इसलिए इसको यहाँ लिखा जा सकता है, ठीक है। इसको थोड़ा सा जब इन्वर्स पढ़ाया जाएगा तो उसमें ज़्यादा डिटेल में आएगा, अभी फिलहाल थोड़ा बहुत याद भी रखना पड़ेगा और समझना भी पड़ेगा। ये आपका टेंथ क्वेश्चन है। अब जरा इलेवेंथ समझिएगा, ये कंसेप्ट लिखना पड़ेगा आपको, तब इसको अप्लाई करेंगे आप, डायरेक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि आपको ये बताना पड़ेगा ये जो हमने इंटरवल लिखा है कि ये होना चाहिए, इसको प्रिंसिपल वैल्यू कहते हैं। क्यों कहते हैं, क्या है, क्या कंसेप्ट है, वो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन पढ़ाया जाएगा। देखिए इलेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है, इलेवेंथ क्वेश्चन कह रहा है y is equal to cos inverse one minus x square upon one plus x square, और जहां x की वैल्यू है वो ग्रेटर देन जीरो है एंड लेस देन वन है। अब ये अंदर कॉज होना चाहिए, तो आपको आइडेंटिटी तो याद ही रखनी पड़ेगी, उसमें कोई उसका सब्स्टिट्यूट नहीं है। One minus tan square theta upon one plus tan square theta एक कॉस टू थीटा का फॉर्मूला होता है। तो हमने एक्स को क्या मान लिया, टेन थीटा। तो आपने सोचा यहां पर लगातार टेन माना जा रहा है, यानी सब में टेन मानना, जी नहीं, वो बाई चांस टेन आ रहा है। तो ये क्या हो जाएगा, y is equal to cos inverse one minus tan square theta upon one plus tan square theta, तो ये हो जाएगा कॉस इनवर्स, ये लिखा है कॉस टू थीटा, तो कॉस कॉस गायब हो जाएगा। अब थीटा को भी गायब कर दो, यहां से थीटा क्या निकलेगा, कॉस इनवर्स एक्स, तो आएगा टू कॉस इनवर्स एक्स। अब इसको डिफ्रेंशिएट कर दो, कॉज इनवर्स का होता है minus one upon under root one minus x square, तो ये आ जाएगा minus two upon under root one minus x square. This is the differentiation of eleventh question. अब देखिए ट्वेल्थ क्वेश्चन, ट्वेल्थ देखिए क्या कह रहा है, y is equal to sine inverse one minus x square upon one plus x square, one minus x square upon one plus x square. अब आप कहेंगे साहब आइडेंटिटी तो यही दिख रही है, लेकिन ये तो कॉज में होती है। अब कोई चारा मेरे पास है नहीं, हमको मानना तो यही पड़ेगा x is equal to tan theta. तो y क्या हो जाएगा, sine inverse one minus tan square theta upon one plus tan square theta. अब जरा समझिएगा, थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा आपको। ये है कॉज टू थीटा। अब अगर ये साइन हो जाता तो साइन इनवर्स साइन हट जाता। क्या कॉज और साइन में कुछ रिश्तेदारी है? तो आप कहेंगे साइन 90 माइनस थीटा को कॉस थीटा लिखा जा सकता है। तो मैंने क्या किया, इस कॉज इनवर्स की जगह, कॉस की जगह लिख दिया sine 90 minus two theta. Indirectly cos लिखा हुआ है। हमारा जो पर्पस था कि उसे साइन में कन्वर्ट कर दे, कन्वर्ट भी हो गया, तो साइन साइन हट जाएगा, तो आएगा pi by two minus two theta. तो pi by two minus two theta गायब करिए, थीटा की वैल्यू सभी केसेस में क्या निकल रही है, जब एज्यूम करेंगे टेन इनवर्स एक्स, तो टू टेन इनवर्स एक्स। एक मिनट भाई, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, यहां से एक्स की वैल्यू क्या निकलेगी, टेन इनवर्स एक्स निकलेगी भाई। तो ये हो जाएगा टू टेन इनवर्स एक्स, और इसका जो Differentiation आएगा वो one upon one plus x square होगा। वो कॉस के धोखे में लिख गए हम, two into one upon one plus x square, two upon one plus x square, ठीक है। अब इसको डिफ्रेंशिएट कर दो, तो जब d y by d x करोगे तो इसका तो जीरो हो जाएगा, इसका टू, इसका वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो minus two upon one plus x square आएगा। ये ट्वेल्थ क्वेश्चन है। आगे देखिए, तो यही कुछ टेक्निकल चीजें इनवर्स की हैं। इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन पढ़ लीजिएगा तो अपने आप सब क्लियर हो जाएगा, अदरवाइज सभी क्वेश्चन अपने आप क्लियर नहीं होंगे अगर बिना इनवर्स के कंसेप्ट को पढ़े आप इस कंसेप्ट को लगाते हैं, इस क्वेश्चन को लगाते हैं, तो ये क्लियर नहीं होंगे, ये क्लियर हो जाएंगे। तो ये क्लियर ना हो, क्लियर होना चाहिए, ये ध्यान रखिएगा। एक मिनट, इसके बाद हम क्वेश्चन लेते हैं थर्टींथ।
देखिए थर्टींथ क्वेश्चन क्या कह रहा है, y is equal to cos inverse two x upon one plus x square, जहां x की वैल्यू है माइनस वन से प्लस वन के बीच, x is greater than minus one less than one. देखो ध्यान से, ये तो आपको अभी थोड़ी देर पहले हमने बताया है, नहीं बताया है sorry, two tan theta upon one plus tan square theta, ये साइन टू थीटा होता है। अब आप कहेंगे यहाँ तो कॉस है, तो यहाँ हम करें क्या, यहाँ फार्मूला तो साइन का मिल रहा है, तो हमने x को क्या माना, टेन थीटा, तो y is equal to क्या होगा, cos inverse two tan theta upon one plus tan square theta, ये क्या हो जाएगा, ये है आपका साइन टू थीटा का फार्मूला। अब चूंकि कॉस इनवर्स कॉस होना चाहिए, तो साइन में कुछ ऐसा आइडेंटिटी लगा दीजिए कि ये कॉस में कन्वर्ट हो जाएगा। तो कॉस इनवर्स इसको लिखेंगे कॉस 90 माइनस टू थीटा, तो ये हो जाएगा आपका कॉस हट जाएगा तो आएगा 90 माइनस टू थीटा, ये वाई हुआ। तो जब इसको थीटा, थीटा गायब कर दो, थीटा यहाँ से क्या निकलेगा, थीटा यहाँ से निकलेगा टेन इनवर्स एक्स, तो ये आ जाएगा pi by two minus two tan inverse x. तो जब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे एक्स के रेस्पेक्ट में, इसका जीरो हो जाएगा, इसका one upon one plus x square हो जाएगा, minus two upon one plus x square. पहले एक्सरसाइज कर लीजिएगा तो Differentiation समझ में आएगा। ये तो इनवर्स का कॉन्सेप्ट है, लेकिन ये Differentiation है। ये आपका थर्टीन क्वेश्चन है। अब फोर्टीन्थ देखिए, y is equal to sine inverse two x under root one minus x square, two x into under root one minus x square. जैसा कि हम जानते हैं, और x की वैल्यू दी है minus one by root two से लेकर के greater than minus one by root two है और less than one by root two है। ये दिखाना चाहिए, दिखाया नहीं हमने। ये इनवर्स पढ़ोगे तो अपने आप शो हो जाएगा, क्योंकि अभी इनवर्स कंसेप्ट नहीं क्लियर आपको, इसलिए दिखा नहीं रहे इसको। देखिए अंदर साइन होना चाहिए, आप x को साइन थीटा मान लो, क्यों मान रहे हैं मुझे नहीं मालूम, मान रहे हैं केवल, उसका रीजन है। तो यहां हम रखेंगे तो ये आएगा साइन, और one minus sine square theta होता है कॉस स्क्वायर थीटा, यहाँ कॉस हो जाएगा, और two sine theta into cos theta होता है साइन टू थीटा। यहाँ साइन भी मान सकते हैं और यहाँ कॉस भी मान सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ हो जाएगा y is equal to sine inverse two sine theta, और जब वहां रखेंगे क्या आएगा, कॉस थीटा। ये साइन टू थीटा की वैल्यू है, साइन टू थीटा की वैल्यू है, तो ये टू थीटा हो जाएगा, और यहां से थीटा क्या निकलेगा, साइन इनवर्स एक्स, तो ये हो जाएगा टू साइन इनवर्स एक्स। तो जब इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आएगा two upon under root one minus x square. देखिए जब आप एक एक्सरसाइज में आए, आएगी जिसमें केवल इनवर्स का कॉन्सेप्ट होगा, उसको बताने के पहले इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन बताना पड़ेगा, तब यहां पहुंचेंगे आप, ठीक है। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है fifteenth, last of this exercise. देखिए इधर fifteenth question, y is equal to sec inverse 1 upon 2x square minus 1, where x is greater than 0 and less than 1 by root 2। देखिए ध्यान से, थोड़ा समझना पड़ेगा आपको, ये सेक होना चाहिए। 2 cos square theta minus 1, ये cos 2 थीटा का फॉर्मूला होता है, और 1 upon cos 2 theta sec 2 theta होता है। तो आप x को क्या मानेंगे, x is equal to cos theta, तो y क्या हो जाएगा, sec inverse 1 upon 2 cos square theta minus 1, तो हो जाएगा sec inverse 1 upon, ये लिखा है cos 2 थीटा, और ये हो जाएगा sec 2 थीटा ऊपर जाएगा और sec कैंसिल हो जाएगा तो आएगा 2 थीटा, और यहां से थीटा क्या निकलेगा, cos इनवर्स x, तो y इज इक्वल टू आएगा 2 इंटू cos इनवर्स x। तो जब इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो cos इनवर्स का रूट वन माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा। ये आपका आंसर हो गया। Okay, this is the end of this exercise implicit differentiation. इसके बाद अगली एक्सरसाइज नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे, इसको कर लीजिएगा। टफ नहीं है लेकिन इतनी इजी भी नहीं है, थोड़ा सा मेमोरी में थोड़ा सा प्रेशर डालना पड़ेगा। Okay, thank you.